सबसे पहले मैं आपको P B और H का कॉंसेट बताता हूं सबसे पहले यह सीख लो कि P और B में क्या गेम चल रहे हैं यह जो आपका राइट रेंगल है यहां पर 90 के आपोजिट वाला तो हमेशा हाइपोटेनेस होगा डाट इस लार्जेस्ट वान उसमें कोई प्राब्लम नहीं कभी चेंज नहीं होता चेंज क्या होता है यह अभी आपको दिखने में लग रहाँ यह P है यह B है निनलागी को मैं पी और दिक्रणाइब क्या है अबिखो पी और वीक गए अग में एंगल की बात हो वहां से उसके ऑनगएंट वाला हमेशा पी होगा एंड उसका एडजेसेंट मतलब उसके जट नियर्वाइ जो बगल जो उससे सटा हुआ है यह उससे सटा हुआ है ठीक है यह आपका इसम्ट वाला बेस हो जाएगा और भपोजित वाला पुपेंडिएगोलर एंडजेसेंट वाला बेस मैं अगर एंगल एकी बात की तब क्या होगा तो मैं आपको बता दूँ कि जब आप एंगल यह लोगे यह आपका एंगल एक ही बात होगी तो मैंने क्या बोला था जिस एक्यूट वाला है यह आपका बी हो गया जो एंगल लो गया उसके वाला पी और उसका एजसेंट वाला बी जरह इसको ठीक से लिख लो बी एंड एच नेवर चेंज एच हमेशा लार्जेस्ट वन होता है जो 90 के वाला है तो एच का तो कोई प्रॉब्लेम ही नहीं हो कभी टेंशन नहीं देगा आपको टेंशन देगा पी और बी का